Hello friends, welcome to my YouTube channel online study for computer science. So PostgreSQL सीखने की इस सीरीज में आज हम बात करेंगे एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो है जॉइन के बारे में। ठीक है, join query ये इंटरव्यू पर्पस से भी काफ़ी इम्पोर्टेंट होती है। इंटरव्यू में कई बार आपको join statement से क्वेरी आपको राइट करवाते हैं, वो चाहे simple join हो या inner join या आउटर ज्वाइन या फिर लेफ्ट ज्वाइन और राइट ज्वाइन। ये ज्वाइन के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स हैं जिनको हम वन बाय वन वीडियोज में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो ये टॉपिक है जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इससे आपको क्वेरी आपको लिखना आना चाहिए। सो जॉइन का बेसिकली यूज कहाँ पे होता है ये हम सबसे पहले बात करते हैं। तो जॉइन का यूज अभी तक हम क्या करते हैं, हम एक टेबल से डेटा को फैच कर रहे हैं या फिर उसमें डेटा को हम उसी से रिट्रीव कर रहे हैं, उसी में जो भी कुछ एडिटिंग या फिर अपडेट कर रहे हैं वो एक ही टेबल में करते आ रहे हैं। अब हमारे पास ऐसी हमारी रिक्वायरमेंट हो सकती है कि हमारे पास मोर देन वन टेबल्स हों और उनसे हम एक साथ डेटा को फैच करना चाहें तो वो हम कैसे कर सकते हैं, हम मल्टीपल टेबल से डेटा को फैच कैसे कर सकते हैं, वो हम जॉइन के द्वारा कर सकते हैं। जैसे कि इसके नेम से ही पता है, जॉइन मतलब कि ये दो टेबल्स को, मोर देन वन टेबल्स को जॉइन करता है on the basis of certain conditions. ठीक है, कुछ कंडीशंस के बेस पे वो दो टेबल्स को जॉइन करता है तो उन दोनों से हम डेटा को फैच कर सकते हैं। तो चलिए ये देखते हैं हम कैसे ये हम कर सकते हैं। हम यहाँ पर प्रैक्टिकल लाइव यहाँ पर मैं आपको करके बताऊंगा। सो सबसे पहले मेरे पास यहाँ पर दो टेबल्स हैं, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। पहली टेबल्स है जो हमारे पास स्टूडेंट्स नाम की टेबल है जिसमें चार फील्ड्स हैं, ID, first name, last name और एज। ठीक है, और इसी तरीके से मैंने न्यू टैब में खोला हुआ है ताकि मैं आपको एक साथ दिखा सकूं। एक दूसरी टेबल है हमारे पास टीचर्स नाम से, जिसमें भी हमारे पास तीन फील्ड्स हैं, ID और नेम और उसकी सैलरी। ठीक है, सो अब हम क्या करना चाहते हैं, इन दोनों टेबल से एक साथ डेटा को फैच करना चाहते हैं। हम let's say कुछ फील्ड्स हैं जो इस टेबल से फैच करना चाहते हैं और कुछ फील्ड्स हैं जो इस टेबल से फैच करना चाहते हैं। दोनों को एक साथ एक ही क्वेरी के द्वारा हम कैसे यहाँ पर फैच कर सकते हैं, वो हम जॉइन के द्वारा कर सकते हैं। तो जॉइन के चार टाइप होते हैं, तीन या चार। पहला होता है simple join, left join, outer join और ये हम और एक क्रॉस ज्वाइन भी होता है PostgreSQL में। तो इनको हम जो भी टाइप्स हैं इनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम जो सबसे मोस्ट सिंपल और सबसे बेसिक टाइप है वो है simple join या inner join. ठीक है, सो ये जॉइन क्या करता है, अपने जो भी टाइप्स अलग अलग टाइप्स हैं जॉइन के, इन सबका अलग अलग रोल होता है, अलग अलग तरीका होता है टेबल से डेटा फैच करने का। ठीक है, सो simple join और जो inner join है जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे, वो बेसिकली क्या करता है, वो दो टेबल से डेटा को फैच करता है। जहां पर हम कंडीशंस प्रोवाइड करते हैं वो भी हम देखेंगे। तो जो कंडीशन हम प्रोवाइड करते हैं वो सेटिस्फाइड होगी, उनको उन दोनों टेबल्स में से उससे रिलेटेड डेटा को वो फेच करेगी, ठीक है। मतलब कि जो भी कंडीशंस हैं वो सेटिस्फाइड होगी उन्हीं डेटा को वो फेच करेगा, इसके अलावा वो कोई भी एक्स्ट्रा डेटा को यहाँ पर फेच नहीं करेगा। तो मैं यहाँ पर अब आपको क्वेरी आपको राइट करके बताता हूँ, जिसमें हम क्या करेंगे, हमारे पास दो टेबल्स हैं, इनसे हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैं फर्स्ट नेम और लास्ट नेम स्टूडेंट से मैं यहाँ पर सेलेक्ट करूँगा, और एक कॉलम है जो मैं टीचर्स से फर्स्ट नेम, जो टीचर्स का नेम है उसको मैं सेलेक्ट करूंगा। तो बेसिकली मैं क्या करने वाला हूँ, स्टूडेंट्स का फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और टीचर का फर्स्ट नेम मैं यहाँ पर सेलेक्ट करने वाला हूँ, फेच करने वाला हूँ। सो मैं यहाँ पर अब क्वेरी लिखता हूँ, या फिर मैं क्या करता हूँ, मैं एक नई टेबल भी यहाँ पर मैं एक नया टैब ओपन कर लेता हूँ ताकि मैं आपको अच्छे से यहाँ पर दिखा पाऊँ, क्योंकि दोनों टेबल्स हमारे पास इस टैब में हो जाएंगे और यहाँ पर हम इस टैब में हम यहाँ पर क्वेरी राइट कर लेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर हम क्वेरी राइट करेंगे, ठीक है। सो अब हम क्वेरी लिखते हैं। इसकी क्वेरी होती है, जैसे मैं सबसे पहले लिखता हूँ सेलेक्ट, ठीक है, क्या हमें सेलेक्ट करना है, अभी तक हम लिखते हैं, जैसे मैं स्टूडेंट से फर्स्ट नेम सेलेक्ट करना चाहता हूँ, ठीक है, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, ठीक है, सॉरी एल नेम, ठीक है, ऐसे मैं लिखते आया हूँ, ठीक है। बट अब हमें पता है कि हमारे पास मोर देन वन टेबल है, तो हमें क्या पता है फर्स्ट नेम और ये लास्ट नेम है जो कौन सी टेबल का है। हो सकता है दोनों टेबल्स में एफ नेम और लास्ट नेम सेम हो, तो हमें पता कैसे चलेगा कि कौन सी टेबल का है। तो इसके लिए हम टेबल्स का नाम यहाँ पर मेंशन करते हैं। जैसे मैं फर्स्ट नेम और लास्ट नेम स्टूडेंट्स टेबल से फैच करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर मेंशन करूँगा स्टूडेंट्स डॉट फर्स्ट नेम, ठीक है, स्टूडेंट्स उस टेबल का नाम, डॉट ऑपरेटर के साथ हम उस फील्ड को जिसको फैच करना चाहते हैं, तो select students dot F name. इसी तरीके से यहाँ पर भी मैं स्टूडेंट्स डॉट एल नेम, ठीक है, और एक मैं जो नेम है जो टीचर्स का, वो मैं टीचर्स वाले टेबल से फैच करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं मेंशन करूँगा टीचर्स डॉट नेम, ठीक है। तो ये तीन चीज हम फैच करना चाहते हैं, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम स्टूडेंट से, और टीचर का नेम है जो टीचर्स वाले टेबल से, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पर डिफाइन करेंगे, अभी तक की क्वेरी क्या हुई, select students dot first name, students dot L name, teachers dot L S sorry teachers dot name. अब यहाँ पर हम कंडीशंस डिफाइन करेंगे फ्रॉम, ठीक है, जैसे हम फ्रॉम टेबल का नाम दे रहे थे, बट यहाँ पर मोर देन वन टेबल्स हैं, तो हम यहाँ पर डिफाइन करेंगे फ्रॉम टेबल वन, जो टेबल वन है हमारी कोई सी उसका नाम, जैसे पहली टेबल है हमारे पास स्टूडेंट्स, ठीक है, फ्रॉम स्टूडेंट्स। फिर यहाँ पर आपको inner join, जैसे अभी हम बात कर रहे हैं inner join की, तो यहाँ पर मैं inner join और उसके बाद हम टेबल टू का नाम देते हैं जो है हमारे पास टीचर्स, ठीक है। So from Students inner join teachers. अब ये क्या करता है, inner join से स्टूडेंट्स और टीचर्स दो टेबल हैं, इन दोनों को ही ज्वाइन करेगा। inner join statement है जो दोनों टीचर टेबल्स को ज्वाइन करेगा। अब किस कंडीशन पे ज्वाइन करेगा वो कंडीशन हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं ऑन कीवर्ड के साथ, ऑन, ठीक है। अब वो कंडीशन हमें डिफाइन करनी है जिस कंडीशन के बेस पे हमें ज्वाइन करना है इन दोनों टेबल्स को, ठीक है। सो यहाँ पर दोनों टेबल्स हमारे पास ये हैं। हम अगर दोनों टेबल्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे पास एक पर्टिकुलर ऐसा फील्ड होना चाहिए जो दोनों टेबल्स में कॉमन हो, ठीक है। ये जरूरी है, दोनों टेबल्स में कॉमन होगा वो फील्ड, उसके बेस पे ही हम यहाँ पर टेबल्स को ज्वाइन कर पाएंगे, ठीक है। तो अभी हमारे केस में देख सकते हैं स्टूडेंट्स में आईडी है और इधर टीचर्स वाले में भी आईडी है, ये दोनों सेम है, ठीक है। सो हम इसके बेस पे ही यहाँ पर ज्वाइन करने वाले हैं इनको। मैं यहाँ पर कंडीशंस डिफाइन करूंगा ऑन स्टूडेंट्स डॉट आईडी, ठीक है, इक्वल्स टीचर्स डॉट आईडी, ठीक है। ये कंप्लीट यहाँ पर हमारे पास क्वेरी हो गई, ठीक है। सो क्वेरी क्या हुई, select students dot F name, students dot L name, teachers dot name from students inner join teachers on के बाद हम यहाँ पर हमने कंडीशन प्रोवाइड की है स्टूडेंट्स डॉट आईडी इक्वल्स teachers dot ID, मतलब कि इन दोनों टेबल्स को ज्वाइन करके यहाँ पर हमें डेटा फैच कीजिए जहाँ पर स्टूडेंट की आईडी और टीचर्स की आईडी दोनों सेम है, उन डेटा को यहाँ पर फैच करना है। इस कंडीशन के अकॉर्डिंग हमें डेटा फैच करना है। सो यहाँ पर अब ये क्वेरी क्या करेगी, जैसे ये स्टूडेंट्स है इसमें आईडी जैसे 1 2 3 4 है, ठीक है, और इसमें भी आईडी 1 2 3 4 5 6 ज्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी आईडी मैच करेगी, जैसे इसकी आईडी 1 है और इसकी आईडी 1 है, तो ये दोनों मैच करेगी तो इनसे रिलेटेड डेटा को फैच करेगी। इसी तरीके से यहाँ पर 2 है और इधर भी अगर 2 मैच करेगा तो उनसे दोनों से रिलेटेड डेटा को यहाँ पर फैच करेगी, ठीक है। सो अब मैं इस क्वेरी को यहाँ पर एग्जीक्यूट करता हूँ। यहाँ पर हमें टेबल में जो डेटा फैच किया है वो देख सकते हैं, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम है जो स्टूडेंट्स वाले टेबल से है और जो नेम है वो टीचर्स वाले टेबल से यहाँ पर फैच किया है। सो यहाँ पर सिंपल 1 2 3 4 4 ही इसने रोज यहाँ पर फैच किए हैं। वो क्यों किए हैं, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर 1 2 3 4 आईडी है और इधर भी 1 2 3 4 आईडी, बस आईडी 4 तक ही हमें मैच कर रहा है। आगे टीचर्स वाले टेबल की 5 और 6 आईडी यहाँ पर मैच नहीं किए क्योंकि 5 और 6 आईडी इधर नहीं है। तो यहाँ पर जो आईडी मैच की है, जो कंडीशन सेटिस्फाइड है, उससे रिलेटेड यहाँ पर डेटा फैच किया है, ठीक है। तो inner join है जो simple join भी बोलते हैं, इसको हम सिंपली ज्वाइन भी बोलते हैं, simple join. तो ये बेसिकली क्या करता है, जो कंडीशन सेटिस्फाइड करता है उससे रिलेटेड डेटा को ही फैच करेगा, इसके एक्स्ट्रा कोई भी डेटा को वो फैच नहीं करेगा, ठीक है। सो ये हुआ simple join के बारे में, ठीक है, जिसको inner join भी बोलते हैं। सो ये सबसे बेसिक टाइप था simple join का, ठीक है। सो I hope ये आपको अच्छे से समझ आया होगा, और अगर आपको ये अच्छे से समझ आ जाएगा तो आगे वाली जो भी टाइप्स हैं वो भी इसी पे बेस है। सिंपल ऐसा ही क्वेरी लगभग ऐसी है, बस उसमें स्टेटमेंट का ही फर्क है, इसको inner join और आउट ज्वाइन, लेफ्ट ज्वाइन, ठीक है। और उनका थोड़ा सा रोल, अपना अपना रोल होता है, वो हम आगे वाले वीडियोज में डिस्कस करेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप इसको लाइक और शेयर कर सकते हैं, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड ऐसी ही वीडियोज और ट्यूटोरियल्स आपके लिए लेके आता हूँ। So thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।